हेलो, स्वागत है आपका अपने चैनल Pratibha Gyan Pathshala में। कैसे हैं आप लोग? मैं समझता हूं कि आप लोग सब अच्छे होंगे। देखिए, ये लोक सेवा आयोग द्वारा एक विज्ञप्ति सूचना जारी की गई है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली अपडेट आप तक पहुंचती रहे। क्योंकि उत्तराखंड में अब एग्ज़ाम होने की शुरुआत हो चुकी है, तो अपनी तैयारी को भी बनाए रखें, क्योंकि अब ये 2024 का एग्ज़ाम होने वाला है। सबसे पहला एग्ज़ाम जो हम कह सकते हैं मुख्य रूप से, वैसे तो एक एग्ज़ाम और हो चुके हैं, दो दो तीन एग्ज़ाम, लेकिन अब जितनी भी विज्ञप्ति जारी की गई थी उनके अकॉर्डिंग अब एग्ज़ाम की शुरुआत की जा चुकी है। अब एग्ज़ाम की, क्योंकि अब ये सत्ताईस अप्रैल सत्ताईस अप्रैल को एक एग्ज़ाम होने वाला है, उसके बाद में और एग्ज़ाम की डेट आने वाली है, क्योंकि अब चुनाव हो चुके हैं उत्तराखंड में, इसलिए अब एग्ज़ाम कराए जाएंगे कंडक्ट। जितने भी विज्ञप्ति निकाली थी, कोई भी विज्ञप्ति हो, चाहे पुलिस एसआई की हो या फिर पीसीएस की हो या फिर होमगार्ड प्रशिक्षण की हो, कनिष्ठ सहायक की हो, लैब असिस्टेंट की हो, ये सारे एग्ज़ाम की शुरुआत उत्तराखंड में हो चुकी है। इसलिए आप अपनी तैयारी बनाए रखें। आप ये ना सोचें कि ये एग्ज़ाम की डेट बढ़ेगी, क्योंकि बढ़ते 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 आप तैयारी करते नहीं हैं और बीच में डेट आ जाती है अचानक से, तो आपको पता लगता है कि यार हमारा तो एग्ज़ाम भी है, तो आपकी तैयारी उस टाइम नहीं होती है पूरी, तो आपको मन थोड़ा विचलित होता है। इसलिए आप, आप थोड़ा थोड़ा रोज़ एक दो घंटे तैयारी ज़रूर करें, क्योंकि कोई भी एग्ज़ाम ऐसे नहीं निकलता है जब तक उसमें कुछ मेहनत ना हो। मेहनत ज़रूरी है। कोई भी विषय हो गया, कोई भी फील्ड हो गया, किसी भी परीक्षा को निकालना कोई शॉर्टकट नहीं है। इसलिए सबसे पहला चीज़ या पहली चीज़ क्या है, सबसे पहली चीज़ है आपकी मेहनत। आप मेहनत पर और ख़ुद पर विश्वास करेंगे तभी कोई भी परीक्षा आपकी निकलेगी और आप सफल होंगे। यदि आप खुद पर और अपने आत्मविश्वास रखते हैं तो आप निश्चित रूप से कामयाब होंगे। आपको ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है कि आप मेहनत करें और कामयाब ना हो, ऐसा नहीं है। लोग जो कहते हैं कि कोई फ़ायदा नहीं है, ऐसा क्यों कर रहा है, ऐसा कोई लाभ नहीं होगा, तो उन लोगों को आपको उनकी बातों पर ध्यान नहीं देना है और आपको अपनी तैयारी करते रहना है। देखिए, आप देखते हैं अभी यूपीएससी का रिजल्ट आया था, उसमें जो भी चुनौतियाँ आई थी लोगों ने अपने अनुभव शेयर किए थे, उसमें भी लोगों ने यही बताया है कि आप अपनी तैयारी रखिए और कामयाबी का कोई शॉर्टकट नहीं होता है।
शॉर्टकट वाली चीज़ कामयाबी में नहीं है, इसलिए हर कोई मेहनत से अपनी मंजिल पाता है। मेहनत करते रहिए और अपने एग्ज़ाम पर फोकस करिए, क्योंकि फोकस ही है किसी चीज़ का जो आपको सफलता दिलाता है। चलिए मैं इस विज्ञप्ति के बारे में आपको बताता हूँ। ये जो विज्ञप्ति है आप देख सकते हैं। देखिए, सबसे पहले लोक सेवा आयोग ने इसमें क्या कहा गया है देख सकते हैं। इसमें इसमें आपका Admit Card के बारे में सूचना दी गई है। देखिए, Admit Card के बारे में क्या सूचना है आप इसमें देखेंगे। इसमें क्या ये 2024 का पहला मुख्य एग्ज़ाम होने वाला है। इसके बाद में आपके एग्ज़ाम की शुरुआत हो चुकी है। देखिए, इसमें कहा गया है आयोग ने 27 से 29 अप्रैल 2024 एवं 27 व 28 मई 2024 को उत्तराखंड राज्य के 13 जनपदों के एक सौ चौरासी परीक्षा केंद्रों में किया जाना है। क्या वस्तुनिष्ठ प्रकार का। देखिए, यहाँ पर आयोग ने ऐसा दे रखा है सात सात व आठ मई। और बच्चे, मुझे काफ़ी अभ्यर्थी मिले थे, उन्होंने ये बताया है कि सर हमारा सत्ताईस मई को भी एग्ज़ाम है। जो महिला अभ्यर्थी हैं उनका भी सत्ताईस अप्रैल को एग्ज़ाम है। देखिए, यहाँ पर सत्ताईस अप्रैल को भी है और सत्ताईस मई को भी कहा रखा है। सत्ताईस मई को भी इसमें खाली इसमें जो नोटिस दिया गया है इसमें सात और आठ मई को है, लेकिन जब Admit Card निकाला, डाउनलोड किया तो इसमें सत्ताईस मई को एग्ज़ाम दिखा रहा है। तो आयोग ने ऐसा क्यों लिखा है और क्यों करा रहा है ऐसा, तो ये तो आयोग की वेबसाइट पर जाकर मेल करके उसके बारे में पता करना पड़ेगा, तभी आपको इस पूरी पूर्ण रूप से जानकारी उसमें प्रोवाइड की जाएगी कि आयोग ने इसमें सात व आठ मई 2024 को दे रखा है। लेकिन जो Admit Card डाउनलोड हो रहे हैं उसमें सत्ताईस मई एग्ज़ाम लिखा है। एक एग्ज़ाम, दो एग्ज़ाम होने हैं लैब असिस्टेंट में, एक आपका सामान्य अध्ययन का होगा और एक आपका सब्जेक्ट का होगा। जो भी आपने सब्जेक्ट डाला है, सब्जेक्ट सब्जेक्ट के लिए अप्लाई किया है उसका एग्ज़ाम होगा। और दूसरा होगा आपका, पहला होगा आपका सामान्य अध्ययन का, वो सभी के लिए अनिवार्य होगा और दूसरा भी अनिवार्य ही है, लेकिन वो सब्जेक्ट का है। पहले जो पहला एग्ज़ाम होगा वो सभी के लिए कॉमन होगा और दूसरा सब्जेक्ट वाइज होगा। लेकिन इसमें एक ही यही दुविधा है कि इसमें सत्ताईस से उनतीस अप्रैल दे रखा है एग्ज़ाम और सात और आठ मई दे रखा है, लेकिन जो Admit Card डाउनलोड हो रहे हैं उसमें आयोग ने सत्ताईस मई भी दे रखा है। तो सत्ताईस मई का एक महीना बहुत होता है, बीच में गैप बढ़िया है, लेकिन जो नोटिस दे रखा है, जो विज्ञप्ति दे रखी है उसमें उसमें यह है, खाली सात और आठ मई दिखाया गया है। देख सकते हैं इसमें एक सौ चौरासी परीक्षा केंद्र हैं। आप इस पर जाकर पंद्रह अप्रैल से आयोग की वेबसाइट से ये डाउनलोड हो रहे हैं प्रवेश पत्र। मेरा ये दोबारा बनाने का मकसद यही था वीडियो कि इसमें ऐसा आयोग ने जब नोटिस दिया था तो सात और आठ मई तक पेपर कराने और सत्ताईस से उनतीस अप्रैल तक पेपर होने के लिए कहा गया था, लेकिन जो आयोग ने सत्ताईस मई का टाइम दे रखा है उसको जो क्योंकि जब डाउनलोड हो रहा है तो निकल के आ रही है तिथि। और ये भी दुविधा में है बच्चे, एक एग्ज़ाम उनका उन्होंने सेंटर डाला है। देखिए, एक एग्ज़ाम्पल के तौर पर देखिए, पहले सेंटर डाल दिया उन्होंने, किसी ने अल्मोड़ा अल्मोड़ा डाला है तो दूसरा उसको भेज दिया गढ़वाल में गढ़वाल में कहाँ पर, हरिद्वार में। अभी मुझे दो अभ्यर्थी ऐसे मिले जिनका एक एग्ज़ाम कहीं और है, दूसरा किसी और डिस्ट्रिक्ट में है, तो ऐसा भी आयोग ने किया है। इससे काफ़ी बच्चों को कठिनाई का सामना हो रहा है कि सर हमारा एक एग्ज़ाम यहाँ है और दूसरा एग्ज़ाम वहाँ है, हम कैसे देंगे। ये सबसे बड़ी बात आयोग ने ये रखी है कि एक दिन ना होकर ये एग्ज़ाम इसमें गैप दे रखा है, इसलिए अगर ऐसा भी होता है तो आप दे सकते हैं परीक्षा कि एक एग्ज़ाम आपका यहाँ पर है किसी और डिस्ट्रिक्ट में, दूसरा एग्ज़ाम किसी और डिस्ट्रिक्ट में है, तो आप इसको दे सकते हैं। लेकिन आयोग ऐसा नहीं करता, एक ही डिस्ट्रिक्ट में देता। जो जो अभ्यर्थी ने फॉर्म भरते समय या अप्लाई करते समय जो डिस्ट्रिक्ट का चुनाव किया था उसी डिस्ट्रिक्ट में आयोग को ये देना चाहिए था, लेकिन आयोग ने ऐसा क्यों, क्यों किया, किस कारण के लिए कहा, क्या दिक्कत आई जो कि आयोग ने ऐसा किया, ये तो आयोग ही बेहतर जानता है। उससे इसलिए आयोग की वेबसाइट पर जाकर आयोग की आयोग को मेल के माध्यम से ये अवगत कराना पड़ेगा, उनको ये परेशानी बतानी पड़ेगी। यदि आयोग इस पर विचार करता है तो शायद परीक्षा की परीक्षा का जो सेंटर है वो थोड़ा चेंज कर दे आयोग। तो यही महत्वपूर्ण मैं आपको ये जानकारी दी गई है इसमें। तो आपको आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें।